वेलकम है आप सभी लोगों का यूपी टेट एग्जाम स्पेशल वीडियो है जिसमें हम लोग बाल मनोविज्ञान के 300 से ज़्यादा क्वेश्चन को कवर करेंगे बहुत ही कम टाइम में। वीडियो को सिर्फ आपको सुनना है, याद करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे जैसे मैं बोलता जाऊंगा सिर्फ आप सुनते जाएंगे, ऑटोमेटिकली सारी चीज़ें आपके दिमाग में सेट होती जाएंगी। ठीक है, तो बिना टाइम की वेस्ट किए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सारी चीज़ें एक ही वीडियो में हम लोग कवर कर देंगे। इसके बाद आपको CDP में कुछ भी और पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। स्टार्ट करते हैं अपने इस सेशन को। सबसे पहले आपको मैं ये बता दूं कि 300 से ज़्यादा क्वेश्चन को हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे, तो स्पीड हो सकता है मेरी ज़्यादा रहे, तो अगर स्पीड ज़्यादा लगती है तो आप स्पीड कम करके देख लेना, और स्पीड अगर आपको कम लगती है तो स्पीड को ज़्यादा करके देख लेना। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को कि विश्व में पहली बार मनोविज्ञान की प्रयोगशाला किसने, कब और कहाँ पर स्थापित की। तो विलियम वुंड साहब ने किया था 1879 में जर्मनी में। किस विद्वान ने बच्चों की अंतःक्रियाओं को उनके विकास का मूल आधार माना है? तो आपको पता होना चाहिए वाइगोत्स्की साहब ने ये चीज़ कहा है। किस विद्वान ने नैतिक विकास, जब भी नैतिकता की बात आती है, मोरालिटी की बात आती है, तो हमको कोहलबर्ग लगाना चाहिए। पियाजे के अनुसार बच्चा किस अवस्था में अपने परिवेश की वस्तुओं को पहचानने व उनमें विभेद करने लगता है? तो पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में ऐसा वो करने लगता है। ठीक है, थोड़ा मैं इसको जूम आउट करता हूँ, क्वेश्चन छुप जा रहा है। नेक्स्ट है कि पियाजे ने किसी बच्चे के विचारों में नए विचार के समावेश हो जाने को क्या कहा है? तो इसको सात्मीकरण कहा है। बच्चों में आधारहीन आत्मचेतना का संबंध उनके विकास की किस अवस्था से संबंधित है? ये उनकी किशोरावस्था से संबंधित है। बच्चे के विकास से संबंधित निर्माण एवं खोज का सिद्धांत किस विद्वान ने दिया है? तो जीन पियाजे साहब ने दिया है। लॉरेंस कोहलबर्ग द्वारा प्रतिपादित नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार पूर्व नैतिक अवस्था की अवधि क्या है? तो जन्म से लेकर के दो वर्ष की जो आयु है वो पूर्व नैतिक अवस्था मानी गई है कोहलबर्ग के अनुसार। नेक्स्ट है, बुद्धि का पदानुकृत संरचना सिद्धांत किसने दिया था? तो फिलिप बर्नर ने दिया था। बुद्धि का एकीकृत संरचना सिद्धांत किसने दिया था? तो गिलफोर्ड साहब ने दिया था। ईर्ष्या भगवान, ईर्ष्या भावना कौन सी अवस्था में पैदा होती है ना? जलन की भावना ये होती है बाल अवस्था में। स्वप्रेम, अपनी वस्तुओं से प्रेम की अवस्था कौन सी होती है? तो ये भी किसमें होती है? शैशव अवस्था में होती है। नेक्स्ट है, सामाजिकता नापने की विधि यानी कि जो स्केल है उसको हम लोग क्या कहते हैं? सोशियोमेट्री कहते हैं, या फिर आप इसको समाज मिति भी कह सकते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि सोशियोमेट्री स्केल का निर्माण किसने किया था? तो डॉक्टर एडलर साहब ने किया था सोशियोमेट्री का निर्माण। हम लोग बढ़ रहे हैं क्वेश्चन नंबर 15 पे, लेकिन आप लोग सेशन को लाइक करते हुए चलिएगा। डॉक्टर एडलर ने कितनी क्रियाओं के आधार पर सामाजिक परिपक्वता को नापा था? तो 117 सामाजिक क्रियाएं बताई जो जन्म से लेकर के किशोर अवस्था तक हैं। देखो ये जो सेशन है ना, सिर्फ आप सुनते जाओ, सिर्फ सुनते जाओ, याद करने की जरूरत नहीं है एक भी क्वेश्चन। आपके दिमाग में ऑटोमेटिकली सारी चीजें सेट होती जा रही हैं, क्योंकि जो चीज़ हम देख करके सुनते हैं वो चीज़ हमारे दिमाग में देर तक रहती है। तो आप बस सिर्फ सुनते जाओ, आपके दिमाग में सब कुछ सेट होता जाएगा। बालक मानव ध्वनि व अन्य ध्वनि में अंतर करना कब सीख जाता है? तो एक महीने में सीख जाता है। अंतर्मुखी व बहिर्मुखी में से सामाजिक विकास किसका अधिक होता है? तो बहिर्मुखी का सामाजिक विकास सबसे अधिक होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 18 है, एरिक्सन ने अपने मनोसामाजिक सिद्धांत में जीवन काल को कितने अवस्था में बांटा है? ये उन्होंने आठ अवस्थाओं में बांटा है। ज्ञानात्मक विकास नकल पर आधारित ना होकर खोज पर आधारित होता है, यह कथन किसका है? ये जीन पियाजे साहब का है। सामाजिक विघटन की क्रियाएं किसे कहते हैं? जैसे तनाव हो गया, झगड़ा, लड़ाई, संघर्ष, इसको हम लोग क्या कहते हैं? सामाजिक विघटन। सामाजिकता की आ, सामाजिकरण की प्रक्रिया में कितने चरण होते हैं? देखो सामाजिकरण की प्रक्रिया में तीन चरण होते हैं। अब वो तीन चरण कौन कौन से हैं? पहला है समाज के नियमों को सीखना, समाज के नियमों के अनुरूप चलना, व्यवहार करना, सामाजिक अभिवृत्तियों का विकास होना। ये तीन जो है प्रक्रिया है समाज की, ठीक है। नेक्स्ट है, शिशु के मस्तिष्क का वजन कितना होता है? 350 ग्राम होता है। शिशु की बात करते हैं, अगर वयस्क मनुष्य की बात करते हैं तो 1350 ग्राम होता है उसके दिमाग का भार, ठीक है। ये हम लोग मनुष्य की बात कर रहे हैं, महिलाओं की नहीं, ठीक है। महिलाओं का शायद 1250 होता है, I am not sure. Next है, स्वास्थ्य मनुष्य के मनुष्य का मस्तिष्क का वजन कितना होता है? 1400 ग्राम। मैंने बताया ना 1350 ग्राम से लेकर के 1350 ग्राम वैसे एक्चुअल होता है, लेकिन अगर रैंडम ले लेते हैं तो 1400 ग्राम। छः माह में बालक का वजन लगभग कितना हो जाता है? तो छः माह में बालक का जो वजन होता है वो दो गुना हो जाता है, ठीक। एक वर्ष में बालक का वजन कितना हो जाता है? एक वर्ष में बालक का वजन जन्म के समय के वजन का तीन गुना हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ें, जन्म के समय किसकी लंबाई अधिक होती है? तो जन्म के समय जो लड़की होती है ना उसकी लंबाई अधिक होती है, लड़कों की लंबाई लड़कियों की लंबाई की तुलना में अधिक होती है ना। बड़े होते हैं लड़के, देखिए तो हमेशा लड़कों की हाइट लगभग ज़्यादा होती है लड़कियों से। जन्म के समय बालक एवं बालिकाओं की लंबाई लगभग कितनी होती है? तो बालक की लंबाई लगभग 20 इंच होती है और बालिका की लंबाई 19.5 इंच होती है। बहुत ही थोड़ा सा माइन्यूट डिफरेंस है। मानव के अस्थायी दांत, जिसको हम लोग दूध के दांत होते हैं, कितने होते हैं? तो 20 होते हैं, ठीक है। मानव में स्थायी दांत कितने होते हैं? 12 होते हैं। किशोर अवस्था में कितने दांत आते हैं? तो 4 दांत आते हैं। इन्हें अक्ल की डांड भी कहते हैं, जो किशोर अवस्था में 4 दांत आते हैं। मनुष्य की संरचना कितने गुणसूत्रों में हुई है? तो 23 गुणसूत्र में हुई है। अगर इसको हम पेयर के फॉर्म में करेंगे तो बताएंगे 46, वरना अगर सिंपल पूछता है तो 23 आप बताओगे। लिंग का निर्धारण कौन सा जोड़ा करता है? तो तेईसवां जोड़ा करता है। डिंब अवस्था कितने दिनों की होती है? तो चौदह दिनों की होती है डिंब अवस्था, ठीक है। पिंड अवस्था का समय कितना होता है? चौदह दिन दो महीने। गर्भवती महिला का वजन कितना बढ़ जाता है? तो 10 किलोग्राम से 12 किलोग्राम तक वजन गर्भवती महिला का बढ़ जाता है। मनुष्य किस प्रजाति में आता है? तो होमो सेपियंस में आता है मनुष्य। जन्म के समय बालक का वजन कितना होता है? तो दो किलो सात सौ ग्राम, या फिर आप कह सकते हैं सात से सात point seven point five pound. Next है, शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति कब हुई थी? तो 1900 ईसा पूर्व में हुई थी शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति। क्वेश्चन नंबर 39 है, मनोविज्ञान को एक विषय के रूप में निश्चित आधार देने का श्रेय किसे जाता है? तो विलियम जेम्स को जाता है, और ये अमेरिका के वैज्ञानिक थे। अमेरिका के मनोवैज्ञानिक के जनक किसे जाना जाता है? तो विलियम जेम्स को, अभी मैंने आपको बताया। अंधों की लिपि के लिए कौन से जनक है? तो लुई ब्रेल है। इन्होंने ब्रेल लिपि भी दिया था, जिन्होंने छह बिंदु की बात की थी, ठीक।
एल के जी व यू के जी पद्धति के जनक कौन है? तो फ्रोवेल साहब हैं। नर्सरी पद्धति के जनक कौन है? मारिया मंटेसरी। ये दोनों क्वेश्चन तो आपके एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं ना, ये फ्रोवेल के बारे में और मारिया मंटेसरी के बारे में, दोनों के बारे में आपको याद होना चाहिए। कंफ्यूजन लेकिन लोगों को बहुत होता है। फ्रोवेल ने क्या किया था? खेल विधि की बात की थी, और मारिया ने क्या किया था? इन्होंने मॉन्टेसरी विधि दी थी। तो दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा। भूल और प्रयत्न सिद्धांत किसने दिया था? थॉर्नडाइक ने दिया था। अनुकूलित अनुक्रिया या क्लासिकी अनुबंध का सिद्धांत किसने दिया था? ये भी किसने दिया था? पावलोव साहब ने दिया था। क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत किसने दिया था? स्किनर ने दिया था। जीन पियाजे किस विचारधारा के समर्थक थे? तो ये संज्ञानात्मक विचारधारा के समर्थक थे। जीन पियाजे किस देश के निवासी थे? आपके स्विट्जरलैंड के निवासी थे जीन पियाजे साहब। जीन पियाजे ने अपने प्रयोग किस पर किए थे? तो इन्होंने ये अपने ही दो पुत्री और एक पुत्र पर किए थे, जिसके लिए ये बहुत ही ज़्यादा विवादों में घिरे रहे और इनको बहुत ज़्यादा उस टाइम पे मतलब कह सकते हैं गालियाँ जिसको बोलते हैं ना, वो पड़ी थी। वह कौन मनोवैज्ञानिक है जो पहले जीव विज्ञान के प्रोफेसर थे, बाद में मनोविज्ञान के प्रोफेसर बने? तो ये जीन पियाजे साहब हैं। स्कीमा सिद्धांत के जनक कौन है? ये भी जीन पियाजे हैं। बिना इनके CDP कंप्लीट ही नहीं हो सकती है ना, इतना ही ज़्यादा काम कर डाले, क्या बताएं। कोहलर किस संप्रदाय के समर्थक थे? संज्ञानवादी थे। वह कौन सी अवस्था है जब बच्चा तार्किक रूप से वस्तुओं और घटनाओं के विषय में चिंतन प्रारंभ करता है? तो उसकी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है, जो कि सात से लेकर के ग्यारह वर्ष तक बालकों में होती है। वह कौन सी जगह है जहां बच्चे के संज्ञानात्मक विकास का सबसे बेहतर तरीके से परिभाषित किया जा सकता है? तो विद्यालय और कक्षाओं में। आगे बढ़ें, नेक्स्ट है कि बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं, इसका श्रेय किस विद्वान को जाता है? तो जीन पियाजे साहब को जाता है। आकलन को उपयोगी और रोचक प्रक्रिया बनाने के लिए किसके प्रति सचेत होना चाहिए? तो इस हमको होना चाहिए बनाने के लिए शैक्षिक और सह शैक्षिक क्षेत्रों में विद्यार्थियों के सीखने के बारे में जानकारी प्राप्त के लिए विविध तरीकों का प्रयोग करना चाहिए। ठीक है, उनको अगर आकलना, अगर आपको किसी बच्चे को आंकना है कि बताओ कैसा है, मतलब उपयोगी है ना, मतलब उसका मतलब दिमाग कैसा चल रहा है, तो आपको उसको डिफरेंट डिफरेंट वे में नापना चाहिए। शिशु अपने एवं अपने संसार के बारे में अधिकांश बातें खेल के माध्यम से सीखता है, यह किस विद्वान ने कहा है? यह कथन है स्ट्रेंग का। ठीक है, आगे बढ़े, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 58, विश्व विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है या विचार किससे संबंधित है? तो निरंतरता का सिद्धांत से संबंधित है। बच्चे के बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान किस विद्वान द्वारा मानी गई है? तो जीन पियाजे द्वारा मानी गई है। परिवार एक साधन है, किसका साधन है? ये एक अनौपचारिक शिक्षा का साधन है। साठ क्वेश्चन हमने देखते देखते कवर कर दिए हैं। अगर सेशन आपको पसंद आ रहा है ना तो वीडियो को तुरंत लाइक करिए, और आवाज़ मेरी पहली बार आप सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ठीक है, आगे बढ़ें क्वेश्चन नंबर 61 पे। एक शिक्षक विद्यार्थियों में सामाजिक मूल्यों को विक-, विकसित किस तरह से कर सकता है? तो जो एक शिक्षक होता है वो आदर्श रूप से बर्ताव करके विद्यार्थियों में सामाजिक मूल्यों को विकसित कर सकता है। शिक्षा का बर्ताव किस तरह होना चाहिए? तो शिक्षा का जो बर्ताव है आदर्शवादी तरीके से होना चाहिए। किस अवस्था में बच्चे अपने समकक्षी वर्ग के सक्रिय सदस्य बन जाते हैं? तो किशोरा अवस्था में बन जाते हैं।
प्राथमिक प्राथमिक शिक्षक के लिए बालक बाल मनोविज्ञान का ज्ञान क्यों आवश्यक है? तो ये आवश्यक है कि बच्चों के व्यवहार को समझने के लिए और शिक्षक उसकी सहायता इसके लिए करता है। बुनियादी स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देना क्यों बेहतर है? तो बुनियादी स्तर पर मातृभाषा शिक्षा देने से प्राकृतिक वातावरण में बच्चों को सीखने में सहायता मिलती है। खिलौनों की आयु किस अवस्था को कहते हैं? बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत बार। तो ये पूर्व बाल अवस्था को बोलते हैं खिलौने की आयु। जिन इच्छाओं की पूर्ति नहीं होती उनका भंडारण गृह कौन सा होता है? तो इदम में होता है। छात्र केंद्रित शिक्षण का आशय किससे है? तो छात्र केंद्रित शिक्षण का आशय प्रत्येक छात्र की आवश्यकताओं को ध्यान में रखने से है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि शिक्षा की खेल विधि का अर्थ क्या है? तो खेल क्रियाओं द्वारा इसका शिक्षा का अर्थ है। प्रयोजनवाद से किसने जन्म दिया? तो प्रोजेक्ट विधि को जन्म दिया था प्रयोजनवाद ने। शिक्षा में प्रयोजनवाद की विचारधारा का प्रवर्तक कौन था? तो विलियम जेम्स साहब थे। ब, आ, बच्चों के लिए सबसे उत्तम शिक्षक वह है जो स्वयं बालक जैसा हो, यह कथन किसका है? तो मेनकिंग साहब का है यह कथन, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन 73 है, शिक्षक आचार संहिता क्या है? शिक्षकों को मानक व्यवहारों की सूचक पुस्तिका क्या कहलाती है? शिक्षक आचार संहिता। शिक्षकों की योग्यता, प्रयासों व उनके व्यवहार की सही मूल्यांकन किसके द्वारा की जा सकती है? तो उनके छात्रों द्वारा। रिचार्ज भी देख रहे हो मेरा खत्म हो रहा है। छात्रों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण उत्पन्न किसके द्वारा किया जा सकता है? तो तर्कसंगत विचारों के प्रस्तुतिकरण द्वारा इसको खत्म किया जा सकता है। सामाजिक समायोजन का कठिन काल किसे कहते हैं? तो पूर्व किशोरावस्था, जो लड़कियों एवं लड़कों दोनों के संदर्भ में होती है, ये सबसे कठिन अवस्था मानी जाती है। छात्रों का विश्वास प्राप्त करने हेतु शिक्षक को उनके साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए? तो उनके साथ मित्र जैसा व्यवहार करना चाहिए। बच्चों के बौद्धिक विकास के चार सुस्पष्ट स्तरों को किस विद्वान द्वारा पहचाना गया था? तो जीन पियाजे द्वारा। यहाँ पर एक आपको छोटा सा इन्फॉर्मेशन दे दूं, जब आप पेपर देने जाएं तो निगेटिव मार्किंग होती नहीं है आप यूपी टेट या फिर CTET एग्जाम में, तो जब चार ऑप्शन आपको दिखते हैं उनमें आपको कुछ ना समझ में आए कि मतलब कुछ भी समझ में ना आया, आपने देखा भी ना हो क्वेश्चन ना, तो आंख बंद करके प्याजे पे मार दिया करो, तो चांसेस जो होते हैं सही होने के वो सिक्सटी फोर्टी हो जाते हैं। साठ परसेंट चांस होता है कि आपका सही हो जाएगा, क्योंकि प्याजे ने इतने ज़्यादा सिद्धांत दे दिए हैं, इतना ज़्यादा काम दे दिया है, तो कभी भी प्याजे पे ही लगभग लगभग सही हो जाता है, ठीक है। वैसे हमेशा नहीं, जब तुक्का मारना हो तभी। बालकों की सोच अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभवों एवं प्रत्ययों से होती है। अवस्था कौन सी है? तो सात से बारह वर्ष तक की। गिलफोर्ड ने अभिसारी चिंतन पद का प्रयोग किसके समान अर्थ में किया है? तो सृजनात्मकता चिंतन में किया है। बुद्धि का त्रिक बिंदु सिद्धांत किसने दिया है? तो स्टर्नबर्ग ने दिया है। इन्होंने बुद्धि को तीन भागों में बांटा है। कौन कौन सी है? विश्लेषात्मक बुद्धि, व्यवहारिक बुद्धि और सृजनात्मक बुद्धि, तीन विभागों में बांटा है। आगे बढ़ें, जीन पियाजे के अनुसार बुद्धि क्या है? देखो जीन पियाजे के अनुसार जो बुद्धि है ना, वह वातावरण के साथ अनुकूलित करने की एक प्रक्रिया है। अल्फ्रेड बिने के अनुसार बुद्धि के प्रकार बताइए, तो अल्फ्रेड बिने ने भी बुद्धि को चार भागों में बांटा है। कौन कौन सा? एक ज्ञान है, एक आविष्कार है, एक निर्देश है और एक आलोचना है। चार भागों में बांटा है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 84, टर्मन के अनुसार बुद्धि की क्या परिभाषा है? तो उनके अनुसार बुद्धि अमूर्त विचारों के बारे में सोचने की एक योग्यता है। स्टर्न के अनुसार बुद्धि की क्या परिभाषा है? तो स्टर्न के अनुसार बुद्धि एक सामान्य योग्यता है जिसके द्वारा व्यक्ति नई परिस्थितियों के साथ समायोजन करता है। बकिंघम के अनुसार बुद्धि की क्या परिभाषा है? तो इनके अनुसार बुद्धि क्या है? शक्ति ही बुद्धि। इन्होंने क्या कहा कि भैया शक्ति जो है वही हमारी बुद्धि है। वैसलर के अनुसार बुद्धि की क्या परिभाषा है? तो वैसलर के अनुसार जो बुद्धि है ना वो किसी कार्य को करने की, तार्किक चिंतन करने की और वातावरण के साथ समायोजन करने की एक सामूहिक योग्यता को बनाती है। आगे बढ़ें, नेक्स्ट हमारा है कि सामान्यतः बुद्धि कितने प्रकार की होती है? तो जो बुद्धि होती है वो आपकी तीन प्रकार की होती है, अमूर्त बुद्धि, मूर्त बुद्धि और सामाजिक बुद्धि। ठीक है, यांत्रिक बुद्धि या स्थूल बुद्धि किसे किसे कहा जाता है? तो मूर्त बुद्धि को यांत्रिक या फिर स्थूल बुद्धि कहा जाता है। स्पीयरमैन के अनुसार बुद्धि की क्या परिभाषा है? तो इनके अनुसार बुद्धि जो है वो तार्किक चिंतन करने की एक योग्यता है। मनोवैज्ञानिक शब्द का प्रयोग करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके इस बार यूपी टेट में आएगा क्वेश्चन, देख लेना। तो 91 का करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इस रूडोल्फ गायकल ने, जो कि 1590 में दिया था। सामाजिक अंतःक्रिया किसे कहते हैं? तो दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य होने वाले परस्पर संबंध व क्रिया सामाजिक अंतःक्रियाएं कहलाती हैं, जैसे कि सहयोग, सहानुभूति, त्याग, बलिदान। ठीक है, प्राचीन में, प्राचीन काल में मनोविज्ञान का अर्थ क्या था? तो आत्मा का विज्ञान। मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान किसने कहा है? तो अरस्तु साहब ने कहा है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 95। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन नाइन्टी फाइव है कि सत्रहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान को क्या कहा जाता था और यह किसने कहा है? तो किसने कहा है? सबसे पहले जानो कि पोम्पोनोजी ने कहा है और क्यों कहा है? मन या मस्तिष्क का विज्ञान। ठीक है, अठारहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान को क्या कहा जाता था? तो चेतना का विज्ञान या विलियम जेम्स या फिर बुंड्स ने कहा था। बीसवीं शताब्दी में मनोविज्ञान को क्या कहा जाता था? तो व्यवहार का विज्ञान, और ये बात वॉटसन साहब ने कही है। शिक्षा मनोविज्ञान की पहली पुस्तक किसने और कब लिखी? तो थॉर्नडाइक ने लिखी थी 1903 में। ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आ सकता है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब बना? 2009 में। ये क्वेश्चन तो पूछना ही नहीं है, कितनी बार पूछा गया है ना। शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब लागू हुआ? 1 अप्रैल 2010 को। शिक्षा का निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिनियम के तहत कितने वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दी जाती है? 6 से 14 वर्ष के बच्चों को। ये क्वेश्चन भी इस बार आपके यूपी टेट में आएगा, पूरा पेपर ही आउट करा दे रहा हूँ। शिक्षा के मौलिक अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद से लिए गए हैं? तो ये अनुच्छेद इक्कीस ए से 2002 में जो छियासवां संविधान संशोधन हुआ था उसके तहत अनुच्छेद इक्कीस ए का संशोधन किया गया और उसमें मौलिक अधिकार में इस चीज को जोड़ा गया। ठीक है, सीबीएसई कब बना था? उन्नीस सौ उनतीस में। ठीक है, आगे बढ़े, एक कक्षा में शिक्षक और छात्र का अनुपात कितना होना चाहिए? एक दशमलव तीस होना चाहिए, यानी कि यानी कि तीस छात्रों पर एक टीचर होना चाहिए, ये अनुपात है।
आ सकता है क्वेश्चन। शिक्षकों के लिए रिफ्रेशर कोर्स का आयोजन कौन करता है? सीबीएसई बोर्ड करती है। शिक्षा मनोविज्ञान का उद्देश्य क्या होता है? बालों का सर्वांगीण विकास जो होता है वही होता है शिक्षा मनोविज्ञान का उद्देश्य। अज्ञात से ज्ञात की ओर किस विधि में हम लोग पढ़ते हैं? तो विश्लेषण विधि में, विश्लेषण विधि में हम लोग ये चीज पढ़ते हैं। ज्ञात से अज्ञात की ओर किस विधि में पढ़ते हैं? तो संश्लेषण विधि में पढ़ते हैं। सामान्य से विशिष्ट की ओर कौन सी विधि होती है? आगमन विधि होती है। और विशिष्ट से सामान्य कौन सी विधि होती है? निगमन विधि होती है। ठीक है, वह कौन सी विधि होती है जिसमें पहले उदाहरण बताया जाता है बाद में नियम बताया जाता है? आगमन विधि होती है। क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। वह कौन सी विधि है जिसमें पहले नियम बताया जाता है और बाद में उदाहरण? तो ये निगमन विधि है। देखो सुनो और समझो किस विधि पर आधारित है? आपकी प्रदर्शन विधि है। देखो सुनो और बोलो किस पर आधारित है? ये प्रयोगात्मक विधि है। किसी, किस विधि में शिक्षण सूत्र का प्रयोग होता है? तो आगमन विधि में शिक्षण सूत्र का इस्तेमाल होता है। करके सीखने पर कौन सी विधि काम करती है? प्रयोगशाला विधि, most important question. Kindergarten विधि जिसको हम लोग एलकेजी व यूकेजी बोलते हैं उसके जनक कौन है? अभी मैंने आपको बताया फ्रोबेल है और इनको हम लोग खेल विधि के जनक भी जानते हैं। मांटेसरी शिक्षा प्रणाली के जनक कौन है? ये डॉक्टर मारिया मांटेसरी हैं और ये इटली के रहने वाली हैं। यह विधि इंद्रियों यानी कि ज्ञानेंद्रियों के प्रशिक्षण पर बल देती हैं। खेल, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 119 है, खेल पद्धति के जनक कौन होते हैं? तो ये होते हैं कुक साहब हैं। वैसे कभी कभी कंफ्यूजन होता है, कभी कभी फ्रोबेल दिया रहता है, कभी कभी कुक दिया रहता है, ठीक है, तो दोनों में कंफ्यूजन रहता है। हर साल इसमें बच्चे जो है वो करते हैं कि ये मेरा सही है, ये मेरा सही है, ठीक है, तो दोनों में बहुत कंफ्यूजन हर बार रहता है। डॉल्ट ने पद्धति के जनक कौन है? तो कुमारी हैलेट पार्ट है, ये जो है डॉल्ट पद्धति के जनक हैं। कहाँ पर बालक समाजीकरण के नियम को स्वयं सीखता है? तो खेल के मैदान में सीखता है। जैसे आपस में आप सहयोग करते हैं, क्रोध पर संयम करते हैं और वो त्याग करते हैं। बालक में नकारात्मक सोच कौन सी अवस्था से उत्पन्न होती है? तो किशोर अवस्था में होती है। क्षेत्र सिद्धांत किस विद्वान ने दिया था? तो केट विलियन ने दिया था, केट लेविन ने दिया था। तो कर्ट लेविन कहाँ के वैज्ञानिक थे? जर्मनी के थे। गेस्टाल्टवादी क्या है? तो जर्मनी के विद्वानों का एक समूह था जिसमें कोहलर, कोफा, वादिमर ये तीनों शामिल थे। कर्ट लेविन किस संप्रदाय के समर्थक थे? ये आपके संज्ञानवादी समर्थक थे। क्षेत्र सिद्धांत के किस किस नाम से जाना जाता है? तो जो क्षेत्र सिद्धांत है उसको हम लोग संज्ञानात्मक क्षेत्र भी मानते हैं, स्थान मनोविज्ञान मानते हैं और बाल दिशा मनोविज्ञान भी मानते हैं। कर्ट लेविन के क्षेत्र सिद्धांत में क्षेत्र का क्या अर्थ है? तो इनके क्षेत्र का अर्थ है शिक्षा का क्षेत्र और स्वास्थ्य का क्षेत्र। अधिगम का श्रेणी क्रम सिद्धांत किसने दिया था? तो रॉबर्ट गेने ने दिया था। आगे बढ़ें, रॉबर्ट गेने किस संप्रदाय के समर्थक थे? तो संज्ञानवादी थे। रॉबर्ट गेने कहाँ के वैज्ञानिक थे? अमेरिका के थे। रॉबर्ट गेने ने बालकों के विकास को ध्यान में रखते हुए अधिगम की प्रक्रिया को कितने भागों में बांटा है? देखो इन्होंने आठ भागों में बांटा है, सभी आठ भाग आपको बता रहा हूं। संकेत अधिगम, उद्दीपक अधिगम अभिक्रिया जिसको हम लोग एसआर अधिगम भी कहते हैं, श्रृंखला अधिगम, शाब्दिक अधिगम, बहुविभेदक अधिगम, प्रत्यय अधिगम, सिद्धांत अधिगम और आखिरी हमारा कौन सा है? समस्यान समाधान अधिगम। ठीक है, रॉबर्ट गेने के अनुसार अधिगम का सबसे निम्न स्तर कौन सा है? तो संकेत अधिगम होता है। रॉबर्ट गेने के श्रेणीक्रम सिद्धांत के अनुसार अधिगम का सबसे उच्चतम स्तर कौन सा है? समस्या समाधान स्तंभ।
अधिगम, रॉबर्ट गेने के अनुसार बालक का वह अधिगम कब पूरा हो जाता है? तो 12 वर्ष के उपरांत जो होता है, जब वो अपनी समस्याओं को समाधान करने लगता है ना, तब पूरा हो जाता है। शास्त्रीय अनुबंध का सिद्धांत किसने दिया था? पावलोव साहब ने दिया था। पेवलॉव किस संप्रदाय के समर्थक थे? ये व्यवहारवादी थे। डमरू का बंदर का नाचना किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो शास्त्रीय अनुबंध का सिद्धांत पर काम करता है। नेक्स्ट है, खेत में बिजुका का आ, खड़ा करना व उसे देखकर पक्षियों का भागना किस सिद्धांत पर कार्य करता है? शास्त्रीय अनुबंध का सिद्धांत होता है। सुल्तान नाम के चिंपैंजी पर किसने इस्तेमाल किया था, प्रयोग किया था? तो कोहलर साहब ने किया था। कोहलर किस संप्रदाय के समर्थक थे? तो संज्ञानवादी समर्थक थे। चूहे पर अपना प्रयोग किसने किया था? स्किनर साहब ने किया था। स्किनर किस संप्रदाय के समर्थक थे? व्यवहारवादी थे। नए रचनात्मक कार्यों को सीखने पर कौन सा सिद्धांत बल देता है? अंतःदृष्टि का सिद्धांत उस पर बल देता है। अंतःदृष्टि का सिद्धांत किस वैज्ञानिक ने दिया था? कोहलर साहब ने दिया था। आगे बढ़ें, मानसिक रूप से मंद बालकों को सीखने पर कौन सा सिद्धांत उपयोगी है? शास्त्रीय अनुबंध सिद्धांत। संज्ञानात्मक सिद्धांत किसने दिया था? ब्रूनर, ब्रूनर साहब ने दिया था। ब्रूनर किस संप्रदाय के समर्थक थे? संज्ञानवादी थे। कौन सा सिद्धांत जीव विधि के हर क्षेत्र पर बल देता है? क्षेत्रीय सिद्धांत पर बल देता है। गेस्टाल्ट का अर्थ क्या है? संपूर्ण या फिर आप इसको समग्र भी कह सकते हैं। प्रतिपातन का सिद्धांत किस वैज्ञानिक ने दिया? तो गुथरी ने दिया था। स्वास्थ्य सिद्धांत किसने दिया था? ये कार्ल रोजर ने दिया था। आवश्यकता पर पद सोपान सिद्धांत किसने दिया था? ये दिया था अब्राहिम मोसले ने। अधिगम का सिद्धांत क्या है? ये सीखना होता है। अधिगम से क्या तात्पर्य है? मानव व्यवहार में होने वाले स्थायी परिवर्तन अधिगम कहलाता है। आगे बढ़ें, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अधिगम पूर्ण कब होगा? तो जो मानव व्यवहार में स्थायी परिवर्तन होते हैं उस टाइम पे अधिगम पूर्ण होता है। संज्ञान किसे कहते हैं? किसी ज्ञान को ग्रहण करना ही संज्ञान कहलाता है। व्यवहारवादी मनोविज्ञान के जनक कौन है? वॉटसन साहब हैं। मनोविज्ञान के जनक कौन है? सिगमंड फ्रायड साहब हैं। मनोविश्लेषणात्मक मनोविज्ञान के जनक कौन है? ये भी सिगमंड फ्रायड साहब हैं। आगे बढ़ें, लेकिन उससे पहले आपसे यही कहूँगा कि 160 क्वेश्चन हमने देखते देखते कवर किए हैं। अगर सेशन आपको पसंद आ रहा है, मेहनत लगती है ऐसी वीडियोस को बनाने में, तो वीडियो करिए लाइक। आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को बिना सब्सक्राइब किए हुए मत जाइएगा, ठीक है। तो 160 क्वेश्चन हमने कवर किए हैं, अभी आधा वीडियो हुआ है, आधा अभी और करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं कि एक कारक सिद्धांत को और किस नाम से जाना जाता है। एक कारक सिद्धांत को राजकीय सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। बुद्धि का सबसे पुराना सिद्धांत कौन सा है? तो बुद्धि का सबसे पुराना सिद्धांत एक कारक सिद्धांत होता है। बुद्धि का दूसरा सिद्धांत सबसे ज्यादा किसने दिया था? ये स्पीयर साहब ने दिया था, जिसको हम लोग द्विकारक भी कहते हैं। स्पीयरमैन कहाँ के निवासी थे? तो ये फ्रांस के निवासी थे स्पीयरमैन। आगे बढ़ें, स्पीयरमैन पहले किस विषय के प्रोफेसर थे? तो ये किसके थे? सांख्यिकी विषय के प्रोफेसर थे, बाद में मनोवैज्ञानिक प्रोफेसर बन गए। स्पीयरमैन ने बुद्धि का संबंध किससे बताया है? तो इन्होंने बुद्धि का संबंध चिंतन से बताया है। बालकों के भाषाई विकास का क्रम क्या है? तो रोना होता है, बबलाना होता है और हाव भाव होता है, ठीक है। बालक किस उम्र में वाक्यों द्वारा अपनी बात को कह पाते हैं? तो पाँच साल की उम्र में। बालक सबसे पहले क्या बोलता है? तो व्यंजन बोलता है। वह सबसे पहले माँ शब्द बोलता है, जो कि क्या है? व्यंजन है।
बालक सबसे पहले किसकी भाषा को पहचानता है? बालक सबसे पहले अपनी माँ की भाषा को, यानी कि उनकी जो भी वो बोलती हैं आवाज़, चाहे जिस भी भाषा में, चाहे इंग्लिश बोलें चाहे हिंदी बोलें, वो सब कुछ समझ जाता है। इसे ही उसको मातृभाषा कहते हैं बच्चे की। पर्यटन विधि के जनक कौन है? पेस्टोलॉजी साहब हैं। खोज अनुसंधान ह्यूरिस्टिक विधि के जनक कौन है? ये आपके आर्मस्ट्रांग साहब हैं। खोज विधि का संबंध किससे है? भूतकाल से है। अन्वेषण विधि के जनक कौन है? आर्मस्ट्रांग है। अन्वेषण विधि का संबंध किससे है? वर्तमान से है। ठीक है, आगे बढ़ें। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि पढ़ाने की सबसे अच्छी अवधि कौन सी होती है? प्रोजेक्ट विधि होती है। परियोजना विधि के जनक कौन है? अमेरिका के प्रसिद्ध शिक्षा शास्त्री जॉन डेवी का योग्य शिक्षक किल पैट्रिक है। ठीक है, आगे बढ़ें। सूक्ष्म शिक्षण जिसको हम लोग माइक्रो टीचिंग बोलते हैं, इसके जनक कौन है? रॉबर्ट बुश हैं। इकाई उपागम के जनक कौन है? मॉरिसन साहब हैं। जन्म के समय बालक में कितनी हड्डियाँ होती हैं? 270 हड्डियाँ होती हैं जब बच्चे का जन्म होता है। शरीर में सबसे लंबी हड्डी का नाम क्या है? फीमर होती है, जो हमारी जांघ में होती है, पैरों में। शरीर में सबसे छोटी हड्डी का क्या नाम है? स्टेपीज है, जो हमारी कान में होती है। शरीर में सबसे मजबूत हड्डी का क्या नाम है? मॉन्डिबल होती है, जो हमारे जबड़े में होती है। जन्म के समय नवजात शिशु की त्वचा का रंग कैसा होता है? हल्का गुलाबी होता है और पंद्रह दिन के बाद त्वचा स्थायी रंग को प्राप्त कर लेती है। ठीक है, नवजात शिशु कितने घंटे सोता है? 18 से 20 घंटे सोता है, किंतु वह हर दो घंटे में जाकर अपनी मांसपेशियों को घुमाता है और घर वालों को परेशान करता है। ठीक है, बालक का विकास 6 वर्ष तक लगभग कितने प्रतिशत हो जाता है? तो 90% होता है। बालक का विकास 10 वर्ष तक कितने प्रतिशत हो जाता है? तो 95% हो जाता है। बाल्य अवस्था में बालक की हड्डियां कितनी होती हैं? तो बाल्य अवस्था में अभी आपको बताया 270 से 350 तक की हो जाती हैं। ठीक है, निःशुल्क एवं बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 का विस्तार किस राज्य में नहीं हुआ है? जम्मू कश्मीर में नहीं हुआ है, लेकिन अब 370 हट गया है तो मे बी पॉसिबल अब वहां पर भी हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि शिक्षा का अधिकार 2009 के तहत निजी विश्वविद्यालय निजी विद्यालय में कितने प्रतिशत सीट आरक्षित करना अनिवार्य है? तो 25% सीट आरक्षित करना अनिवार्य है। क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि चुनाव आ रहा है और आरक्षण वगैरह का मुद्दा रहेगा, तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। बारह तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 191 की 12 वर्ष तक के बालक के मस्तिष्क का भार कितना होता है? तो ये होता है 1260 ग्राम, और जबकि जो वयस्क मनुष्य होते हैं 1400 ग्राम, जिसको हम लोग 1350 ग्राम भी एग्जैक्ट वैल्यू कह सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ें। मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियां होती हैं? 206 हड्डियां होती हैं मनुष्य के शरीर में, लेकिन जब बालक जन्म लेता है तो 270 हड्डियां होती हैं और बाल्य अवस्था में बालक में 350 हड्डियां होती हैं। बालक के विकास की दशा कैसी होती है? तो सिर से पैर की ओर होती है, जिसे हम लोग केंद्र से बाहर की ओर भी कह सकते हैं, या फिर आप इसको सामान्य से विशिष्ट की ओर भी कह सकते हैं। विश्लेषणात्मक मनोविज्ञान के जनक कौन है? तो सिगमंड फ्रायड साहब हैं। आगे हम लोग बढ़े 195, तूफान की अवस्था किसे कहा जाता है? किशोरावस्था को। किशोरावस्था को तूफान की अवस्था किसने कहा? स्टेनले हॉल साहब ने कहा। नैतिक विकास का सिद्धांत मैंने आपको स्टार्टिंग बताया, जहां पर भी मॉरलिटी की बात आ जाती है तो हम कोहलबर्ग को टिक करते हैं। मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत किसने दिया था? तो मैकडोनल्ड ने दिया था और इन्होंने 14 मूल प्रवृत्तियां बताई थी। संवेग क्या है? मन की उत्तेजित दशा को संवेग कहते हैं, जैसे कि क्रोध होना, खुशी होना, है ना, ये क्या है? संवेग है।
व्यक्तित्व का स्व सिद्धांत किसने दिया था? कार्ल रोजर साहब ने दिया था। 200 क्वेश्चन हमने देखते देखते कवर कर दिए हैं, 100 क्वेश्चन और बचे हैं। बहुत ही प्यारा सेशन अगर आपको लग रहा हो तो चैनल को करिएगा आप लाइक, मेरे, मेरे कहने का मतलब है वीडियो करिएगा लाइक। चैनल पे पहली बार आए हैं, आवाज़ आप मेरी पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ठीक है भाई। चलो क्वेश्चन नंबर 201, सीखने का सिद्धांत किसने दिया था? थॉर्नडाइक ने दिया था। खेल पद्धति के जनक कौन है? किलपैट्रिक साहब हैं। ह्यूरिस्टिक पद्धति के जनक कौन है? आर्मस्ट्रॉन्ग है। और प्रोजेक्ट विधि के जनक कौन है? जॉन डेवी है। देखो कोई क्वेश्चन अगर आपको गलत लगता हो, हो सकता है टाइपिंग में या फिर ऐसा कोई मिस्टेक हो गया हो, या फिर मैं जो बोल रहा हूँ कभी कभी गलत बोल दूँ, तो आप उसको कॉमेंट में ज़रूर बता दीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ें, अस्थायी मानव दांत कितने होते हैं? तो 20 होते हैं, जिसको हम लोग दूध के दांत भी कहते हैं, और ये गिरते रहते हैं। शिशु के मस्तिष्क का वजन कितना होता है? 350 ग्राम। मनुष्य के मस्तिष्क का वजन कितना होता है? बार बार क्वेश्चन आ रहा है 1400 ग्राम। आप जब भी क्वेश्चन में आता है अगर 1350 लिखा हुआ मिलता है आप 1350 लगाया करिए। जीन पियाजे ने जिनेवा में किसकी स्थापना की थी? तो लेबोरेटरी स्कूल की स्थापना की, जिन्हों जिसमें इन्होंने मनोविज्ञान के कई प्रयोग किए थे। जीन पियाजे के द्वारा रचित पुस्तक का क्या नाम है? The language of thought of the child, यह पुस्तक उन्होंने 1923 में लिखी थी, ठीक है। आगे बढ़ें, जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास को ध्यान में रखते हुए बालक की कितनी अवस्थाओं को बताया है, ये तो आपको पता होना चाहिए। इन्होंने संज्ञानात्मक विकास को ध्यान में रखते हुए चार अवस्था बताई है। पहली अवस्था संवेदी गत्यात्मक अवस्था, यानी कि जो कि जन्म से दो वर्ष तक चलती है। दूसरा है पूर्व संक्रियात्मक, संक्रियात्मक अवस्था, दो से सात वर्ष तक होती है। तीसरा ठोस या फिर आप मूर्त संक्रियात्मक अवस्था कह सकते हैं, जो सात से ग्यारह वर्ष तक। और चौथा जो लास्ट है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, ग्यारह से अट्ठारह वर्ष तक होती है, ठीक है। संवेगी गत्यात्मक अवस्था को किस और नाम से जाना जाता है? तो इंद्रियात्मक ज्ञान अवस्था जाना जाता है। अंतरण से क्या तात्पर्य है? तो किसी पूर्व ज्ञान के आधार पर नए ज्ञान को सीखना ही अधिगम अंतरण कहलाता है। जैसे साइकिल चलाने वाला व्यक्ति स्कूटर चलाना जल्दी सीख लेता है, ये क्या कहलाता है? पूर्व ज्ञान के आधार पर ज्ञान को सीखना, ठीक है। अधिगम अंतरण कितने प्रकार के होते हैं? तो ये आपके तीन प्रकार के होते हैं, धनात्मक अंतरण, शून्यात्मक अंतरण और ऋणात्मक अंतरण। धनात्मक अंतरण कितने प्रकार के होते हैं? ये भी तीन तरीके के होते हैं, क्षैतिज, ऊर्ध्वज और द्विपार्श्विक। नेक्स्ट है कि गणित संबंधी विकार को क्या कहते हैं? तो डिस्क, डिस्कैलकुलिया कहते हैं। पढ़ने संबंधी विकार को क्या कहते हैं? डिसलेक्सिया कहते हैं, ठीक है। लिखने संबंधी विकार को क्या कहते हैं? डिस्ग्राफिया कहते हैं। लिखना, पढ़ना और बोलने संबंधी विकार को क्या कहते हैं? डिस्प्रैक्सिया कहते हैं। अवधान संबंधी विकास को क्या कहते हैं? विकार को क्या कहते हैं? तो इसको हम लोग ए डी एच डी भी बोलते हैं। नेक्स्ट है कि विशिष्ट बालक कौन होते हैं? वो बालक जो सामान्य बालकों को हटाकर हटकर होते हैं, इन्हें इन्हें एक नया शब्द दिया जाता है, विभिन्न योग्यताओं को रखने वाला बालक। विशिष्ट बालकों में कौन से बालक आते हैं? तो इसमें कौन से आते हैं? इसमें कई तरीके के आते हैं, जैसे प्रतिभाशाली बालक हो गए, पिछड़े बालक हो गए, गूंगा बहरा अंधा हो गया, सृजनशील बालक भी आते हैं, संवेदनात्मक दृष्टि से पिछड़े बालक भी आते हैं, और हाँ विकलांग बालक विशिष्ट बालकों की श्रेणी में नहीं आते, इस बात को ध्यान रखिएगा। समावेशी शिक्षा किसे कहते हैं? तो विशिष्ट बालकों के लिए बनाई गई नई शिक्षा प्रणाली समावेशी शिक्षा कहलाती है।
नेक्स्ट है प्रतिभा बाल, प्रतिभाशाली बालक क्या होते हैं? तो ऐसे बालक जिनका आईक्यू 110 से अधिक होता है उन्हें प्रतिभाशाली बालक कहते हैं। पिछड़ा बालक किसे कहते हैं? जिसका आईक्यू 90 से कम होता है। सामान्य बुद्धि के बालक का आईक्यू कितना होता है? तो 90 से 110 के बीच में होता है। सृजनशील बालक किसे कहते हैं? तो सृजनशील बालक वो बालक होते हैं जिनमें कुछ नया करने की क्षमताएं होती हैं, जो नए नए आविष्कार या अनुसंधान करने की क्षमता रखते हैं। नेक्स्ट है कि सृजनशील बालक का आईक्यू कितना होता है? तो 120 से अधिक होता है। वंचित बालक किसे कहते हैं? वंचित बालक वो बालक होते हैं जिन्हें शिक्षा के उचित अवसर प्राप्त नहीं हो पाए, लेकिन वे पढ़ने की क्षमता रखते थे, लेकिन वे शिक्षा से वंचित रह गए। जैसे एक उदाहरण के तौर पर आदिवासी क्षेत्र के बच्चे होते हैं, ठीक है, किसी बाई का बच्चा या फिर जो आर्थिक रूप से कमजोर है उसका बच्चा, मजदूर का बच्चा, ठीक है, ये सारी चीज़ें किसमें आती हैं? वंचित बालक में। बाल अपराधी बालक को कौन कौन से होते हैं? तो बाल अपराध कैसे होते हैं? वो जो समाज के मान्य अधिनियम या का उल्लंघन करते हैं उनको बाल अपराध बालक कहते हैं। बाल अपराधियों की चार प्रकार बताइए, तो इनके कितने प्रकार होते हैं? कई प्रकार होते हैं, जैसे चोरी करने वाला बालक, स्कूल से फर्नीचर तोड़ने वाला बालक, स्कूल में मारपीट या फिर हिंसा करने वाला, स्कूल के रिपोर्ट कार्ड में छेड़छाड़ करना, ये सब बाल अपराधियों में आता है। बाल अपराध बनने के कारण क्या क्या है? तो आनुवंशिकता है, व्यक्तिगत अवस्थाओं की पूर्ति ना होना, शारीरिक दोष है, ऐसे बालक हीन भावना से ग्रसित होने के कारण अपराधी बन जाते हैं और घर का वातावरण भी उससे शांत होता है, अशांत होता है कुसंगति के कारण, और दादा दादी का अधिक लाड प्यार जिनको मिलता है वो भी कुसंगति में जाते हैं। और स्तरहीन मनोरंजन, जो मनोरंजन एक तरीके का होता है उसमें अपना स्तर गिरा देते हैं, माता पिता का गरीब होना, पक्षपातपूर्ण व्यवहार और माता पिता का तलाक, ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। बाल अपराधियों के उपचार क्या क्या है? मनोवैज्ञानिक विधि है, समाजशास्त्र विधि है, वैज्ञानिक विधि है। समस्याग्रस्त बालक कौन कौन से होते हैं? वे बालक जिनके व्यापार व्यवहार में ऐसी कोई असामान्य बातें होती हैं जिसके कारण वे समस्याग्रस्त बालक बन जाते हैं। जैसे कि कक्षा में देर आना, स्कूल से भाग जाना, कक्षा में अधिक बातें करना, अधिक क्रियाशील होना, गृह कार्य करके ना लाना, कक्षा में पढ़ाई पे ध्यान न देना। मुझे लगता है कि सभी स्टूडेंट ने ये अपने स्कूल टाइम में किया होगा। तो क्या होते हैं, क्या ये असामान्य बालक की श्रेणी में आएगा, है ना। नेक्स्ट है, आ, समस्याग्रस्त बालकों की समस्या शिक्षक द्वारा कैसे दूर की जा सकती है? तो ये दूर करने के कई कारण हैं। जैसे शिक्षक को क्या चाहिए कि बालकों को अलग-अलग बिठाए और सबसे आगे बिठाए। शिक्षक को स्वयं बालक की समस्या के कारण का पता लगाना चाहिए और उसको दूर करना चाहिए। शिक्षक को ऐसे बालकों के घर जाकर उनकी समस्या का पता लगाना चाहिए कि आखिर कैसी समस्या उनके घर पे है। ठीक, गिलफोर्ड ने सृजनशीलता के चार तत्व बताए हैं, कौन-कौन से हैं? लोचशीलता है, मौलिकता है, अपसारीशीलता है और केंद्र विमुख है। वैज्ञानिक गुण ने सृजनशीलता के कितने तत्व दिए हैं? तो देखो कितने तत्व दिए हैं, पांच तत्व दिए हैं। कौन-कौन से हैं? मौलिकता है, अनुकूलता है, विचारात्मक है और कौन सा है? एक होता है विचारों का सहचर्य है और पांचवा है लास्ट है लोथशील का विविध। ठीक है, आगे बढ़ें।
सृजनशीलता के प्रमुख तत्व कौन से हैं? तो कई प्रमुख तत्व हैं, जैसे मौलिकता, नवीनता, लोचशीलता, विस्तारण करने की क्षमता और विभिन्नता। सृजनशील बालकों की विशेषता क्या कौन सी होती है? सुनिएगा कि जो सृजनशील बालक होता है वो जिज्ञासु प्रवृत्ति के होते हैं। उनमें क्या होता है, किसी भी चीज़ को उच्च महत्वाकांक्षा होती है सीखने की, समझने की। वो विचार व्यापक होते हैं और क्या होती है, उनके अंदर संवेदनशीलता अधिक पाई जाती है। और क्या होता है, वो एकाग्रता उनके अंदर बहुत ज़्यादा होती है सामान्य बच्चों की अपेक्षा। मनुष्य के सामाजिक प्राणी किसने कहा है? ये अरस्तु साहब ने कहा है। आगे बढ़ें, दो सौ चालीसवां क्वेश्चन कि बालक ने समाजीकरण की पहली पाठशाला कौन से स्कूल से होती है? तो सबसे पहला घर से होती है, परिवार से होती है और दूसरी होती है खेल के मैदान से और तीसरी यानी कि अंत में कहाँ से होती है? स्कूल से। बुद्धि का संज्ञानात्मक सिद्धांत किसने दिया? जीन पियाजे ने। बुद्धि का संवेदनात्मक सिद्धांत, विकास का सिद्धांत किसने दिया था? गोलमैक ने। बुद्धि का संरचना सिद्धांत किसने दिया था? ये दिया था आपका आइजेंक साहब ने। किशोर की सबसे नाजुक व संवेदनशील समस्या क्या होती है? यौन समस्या होती है। मानव विकास की किस अवस्था के बाद व्यक्ति परिपक्व हो जाता है? तो किशोर अवस्था के बाद। शिक्षण की विभिन्न विधियों के प्रयोग के लिए कौन सी अवस्था सबसे उपयुक्त है? तो बाल अवस्था। मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ आदि जैसी प्रबल भावनाएँ बालक के विकास की किस अवस्था की सूचक होती है? ये किशोरावस्था की होती हैं। आगे बढ़ें, नेक्स्ट है कि विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार कौन से सिद्धांत से संबंधित है? तो निरंतरता का सिद्धांत। ठीक है, शिक्षा मनोविज्ञान एक एक विज्ञान है किसका? मानव व्यवहार का। विकास प्राणी में प्रगतिशील परिवर्तन है जो निश्चित लक्ष्यों की ओर निरंतर निर्देशित होता रहता है। यह कथन किसका है? तो ड्रेवर साहब का है। 250 क्वेश्चन हमने कवर किए हैं। आई होप कि सेशन आपको ज़रूर पसंद आ रहा होगा। बहुत मेहनत लगती है, बोलते बोलते गला सूख जाता है, तो कम से कम इसके लिए एक लाइक तो वीडियो पे कर दीजिए। आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ठीक, चलो आगे बढ़े। नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 251 पे कि बच्चों को सबसे पहले भाषा का ज्ञान कहाँ से होता है? तो अपने परिवार से होता है। छठवीं कक्षा में पढ़ने वाले बालक का शब्द भंडार लगभग कितना होता है? तो पचास हजार शब्दों तक होता है। दसवीं कक्षा में पढ़ने वाले बालक का शब्द भंडार कितना होता है? अस्सी हजार। और लड़का और लड़कियों में किसका शब्द भंडार सबसे अधिक होता है? तो लड़कियों का शब्द भंडार सबसे अधिक होता है। रटने की प्रवृत्ति लड़कियों में सबसे ज़्यादा मानी गई है। भाषा को सीखने का साधन कौन-कौन से होते हैं? भाषा को सीखने के कई साधन हैं, जैसे अनुकरण के द्वारा यानी कि उसको दोहरा करके, खेल खेल में, कहानी सुन करके, वार्तालाप करके और प्रश्नोत्तर विधि से। लड़कियां संकेतों द्वारा बात करना किस उम्र तक सीख जाती हैं? तो छः उम्र तक सीख जाती हैं। भाषा के विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं? कई कारक हैं, जैसे कि लिंग हो गया, बुद्धि हो गया, स्वास्थ्य हो गया, जनसंचार का माध्यम हो गया, सम समूह का प्रभाव हो गया, सामाजिक आर्थिक स्थिति हो गई, पारिवारिक संबंध हो गया, विद्यालय हो गया और आस पड़ोस का वातावरण का प्रभाव हो गया। ठीक है, आगे बढ़ें। नेक्स्ट है 258 के मनुष्य की पशु में मुख्य अंतर क्या है? मनुष्य और पशु में मुख्य अंतर क्या है? तो बुद्धि का है। बुद्धि का सबसे पहले किसने परिभाषित किया था? तो इस परिभाषित किया था यूनान के दर्शानियों ने। आधुनिक काल का सबसे पहले बुद्धि का किसने समझाया था? तो अल्फ्रेड बिने ने 1904 में।
मानसिक आयु के माध्यम से बुद्धि को परिभाषित किसने किया था? तो अल्फ्रेड बिने ने। इन्होंने क्या बताया? इन्होंने बताया कि बुद्धि दो प्रकार की होती है। पहली होती है मानसिक आयु बुद्धि और दूसरी होती है वास्तविक आयु बुद्धि। अल्फ्रेड बिने किस देश के निवासी थे? तो ये फ्रांस के निवासी थे। आगे बढ़ें, अल्फ्रेड बिने किस वस्तु, किस विषय के प्रोफेसर थे? तो मनोविज्ञान के। बुद्धि एक कारक है, सिद्धांत किसने दिया था? तो अल्फ्रेड बिने और उनके सहयोगी ने दिया था। क्या बताया था? जैसे कि स्टर्न, टर्मन और साइमन, इन्होंने सभी ने मिल करके बुद्धि को क्या बताया? एक कारक बताया था। बुद्धि के कारक का सिद्धांत दिया था, ठीक है। बुद्धि के दो कारक का सिद्धांत किसने दिया? स्पीयरमैन ने। बुद्धि के दो कारक सिद्धांत कौन कौन से हैं? स्पीयर साहब ने दिया था। उन्होंने क्या कहा कि कारक सिद्धांत और कारक, और जो जी कारक सिद्धांत और दूसरा होता है एस कारक सिद्धांत। बुद्धि का समूह कारक सिद्धांत किसने दिया था? तो थर्स्टन ने दिया था। इनके अनुसार बुद्धि के सात कारक होते हैं। आगे बढ़ें, बुद्धि का बहुकारक सिद्धांत किसने दिया? तो थॉर्नडाइक ने दिया था। देखो इतने क्वेश्चन होते हैं ना कि एक साथ पढ़ते पढ़ते कभी-कभी जो आवाज़ होती है, जो जीभ होती है, लड़खड़ा जाती है, तो उतना आप लोग माइंड मत करिएगा, सिर्फ अपनी पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। जो मैं बोल रहा हूँ सिर्फ सुनते जाइएगा, ऑटोमेटिकली सब कुछ दिमाग में आपके सेट होता जाएगा, ठीक है। बुद्धि का बहुबुद्धि सिद्धांत किसने दिया? तो गार्डनर ने दिया। बुद्धि का तरल व ठोस सिद्धांत किसने दिया था? आरबी कैटल ने। बुद्धि का प्रतिशत नमूना, जिसको हम लोग सैंपल भी बोलते हैं, उसका सिद्धांत किसने दिया? थॉम्सन ने। बुद्धि को मापने के लिए मानसिक आयु संप्रत्यय किस विद्वान ने दिया? तो अल्फ्रेड बिने ने दिया था 1905 में, ठीक है। नेक्स्ट है कि मानसिक आयु क्या है? तो किसी व्यक्ति द्वारा उसकी उम्र से ज्यादा कार्य या फिर कर्म करना ही मानसिक आयु कहलाती है। नेक्स्ट है, अल्फ्रेड बिने ने बुद्धि को कितने भागों में बांटा है? तो उन्होंने तीन भागों में बांटा। कौन कौन सी? मंद बुद्धि, कुशाग्र बुद्धि और कौन सी? औसत बुद्धि। ये सारी चीजें कही है अल्फ्रेड बिने ने, इनको बुद्धि को तीन भागों में बांट दिया। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, स्टर्न ने बुद्धि लब्धि आईक्यू को कब मापा और उसका क्या सूत्र दिया? तो स्टर्न ने 1912 में बुद्धि लब्धि को नापा था और उन्होंने एक नया सूत्र खोज निकाला कि जो आईक्यू होता है उसकी मानसिक आयु और वास्तविक आयु, जो आईक्यू होता है ना वो उसकी मानसिक आयु जो उसकी मेंटल एज होती है और उसकी वास्तविक जो उसकी ओरिजिनल एज होती है उसके बराबर होता है। आ, उसके डिवाइड बाई होते हैं, मानसिक, मानसिक आयु डिवाइडेड बाई वास्तविक आयु, ठीक है। भाटिया परीक्षण संबंध किससे है? तो बुद्धि को नापने से है। वैसलर परीक्षण का संबंध किसने है? तो बुद्धि को नापने से है। नेक्स्ट है, स्टर्न के सूत्र में संशोधन किसने किया था? तो टर्मन ने किया था। बुद्धि को मापने के लिए पहली मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला कहाँ पर बनाई गई? तो जर्मनी में 1879 में। बुद्धि का विचलन बुद्धि सिद्धांत किसने दिया था? तो वैसलर महोदय ने दिया था 1960 में। के आधारहीन आत्मचेतनावश का संबंध उसके विकास की किस अवस्था से संबंधित है? तो किशोरावस्था। डिसलेक्सिया क्या है? तो पढ़ने संबंधी एक विकार है। आगे बढ़ें, श्याम पट को शिक्षण सामग्री, शिक्षण साधन सामग्री के किस समूह के अंतर्मुक्त किया जा सकता है? तो दृश्य साधन में हम लोग देखकर ही तो पढ़ते हैं अपने ब्लैक बोर्ड पे। व्यक्तित्व एवं बुद्धि में वंशा वंशानुक्रम की कौन सी अवधि होती है? तो नाम मात्र की एक भूमिका होती है। श्याम पट पर लिखते समय सबसे महत्वपूर्ण क्या है? उसकी है अच्छी लिखावट, ठीक है। बुद्धि का तरल मोजेक मॉडल किसने दिया? तो कैटल साहब ने दिया था।
आगे बढ़ें, बच्चों के बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाएँ हैं, ठीक है, वो किसने दिया था? जीन प्याजे ने दिया था। डिस्क, डिस्कैलकुलिया का संबंध किससे है? आंकिक अक्षमता से है। शिक्षा में समावेशन का क्या अर्थ है? सभी विद्यार्थियों को शिक्षा की मुख्य धारा प्रणाली में स्वीकारना। आगे बढ़ें, कैटल की तरल बुद्धि तुल्य किसके है? तो वंशानुगत कारकों से है। स्वयं की भावना तथा संवेगों को नियंत्रित करके संबंधी बुद्धि को क्या कहलाते हैं? तो भाषाई बुद्धि होता है। बिने साइमन परीक्षण द्वारा किसका मापन किया जाता है? सामान्य बुद्धि का। मानसिक आयु के प्रत्यय का सर्वप्रथम प्रयोग किस विद्वान ने किया? तो ये भी बिने साइमन ने किया। 140 से अधिक बुद्धि लब्धि, जिसको हम लोग आईक्यू बोलते हैं, वाले बच्चों को किस श्रेणी में रखेंगे? तो प्रतिभाशाली। वैसे 120 से ऊपर ही माना जाता है, तो यहाँ तो 140 है तो हम प्रतिभाशाली मानेंगे। सृजनशील मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक क्रिया है, यह कथन किसका है? तो ये किसका है? क्रो एंड क्रो का है। मानसिक आयु का प्रत्यय किस वैज्ञानिक ने दिया था? तो बिने साइमन ने। दैवत्व सिद्धांत का प्रतिपादक कौन है? स्पीयरमैन है। गिलफोर्ड ने कितनी मौलिक मानसिक योग्यताओं के आधार पर बुद्धि की संरचना का वर्णन किया? तो तीन किया था, ठीक है। किशोरों, प्रौढ़ों और अपने मार्ग में बाधा समझता है जो उसकी अपनी स्वतंत्रता का लक्ष्य प्राप्त करने से रोकता है, यह किसने कहा है? कॉल सैनिक ने कहा है। किशोरा अवस्था वह अवस्था है जिसके द्वारा एक विकासमान व्यक्तित्व बाल अवस्था से प्रौढ़ अवस्था तक पहुंचता है। यह कथन किसका है? जैसल का है। 20 क्वेश्चन इसके बाद और हैं कि 25 से कम बुद्धि वाला बालक क्या कहलाता है? तो उसको जड़ हम बोलते हैं। यौन यदि समस्त जीवन का नहीं तो किशोरावस्था का अवश्य ही मूल तत्व यह किसने कहा है? रॉस साहब ने कहा है। कुशाग्र बुद्धि अथवा प्रतिभावन बालक वह है जो निरंतर किसी भी उचित कार्य क्षेत्र में अपनी अद्भुत कार्य कुशलता अथवा प्रवीणता का परिचय देता है। यह कथन किसका है? यह भी किसका है? हैविंगस्टन का है। आगे बढ़ें, पिछड़ा बालक वह है जो अपने अध्ययन के माध्यम मध्यकाल में अपनी कक्षा का कार्य जो उसकी आयु के अनुसार एक कक्ष नीचे का है करने में असमर्थ रहता है। यह कथन किसने कहा है? ये किसने कहा है? सिरिल बर्ट ने कहा है। समा-, समस्यात्मक बालक उन बालकों के लिए प्रयोग किया जाता है जिनका व्यवहार अथवा व्यक्ति किसी बात से गंभीर रूप से असामान्य होता है। यह कथन किस मनोवैज्ञानिक का है? वैलेंटाइन का है। वह बालक जो समाज द्वारा स्वीकृत आचरण का पालन नहीं करता और अपराधी कहलाता है, ये किसने कहा? हीली ने कहा। बुद्धि के किस सिद्धांत को बालू का ढेर कहा जाता है? तो बहुतत्व का सिद्धांत। व्यक्तित्व के चेहरे देखकर उसकी बुद्धि का पता लगाया जा सकता है, किसने कहा? लेवेटर ने कहा है। आगे बढ़ें, वे शिक्षार्थी जो समृद्ध ज्ञान और शैक्षणिक दक्षता को हार्दिक इच्छा प्रदर्शित करते हैं उनके पास क्या होता है? निष्पादम उगागम उपागम अभिविन्यास होता है। प्रतिभाशाली बालक वह है जो अपने उत्पादन की मात्रा, दर तथा गुणवत्ता में विशिष्ट होता है। यह कथन किसका दिया गया है? टर्मन और ओडन द्वारा। वह स्तर जिसमें बच्चा किसी वस्तु एवं घटना के बारे में तार्किक रूप से सोचना शुरू कर देता है, उस अवस्था को क्या कहते हैं? मूर्त क्रियात्मक अवस्था। ठीक है, नेक्स्ट है कि सृजनात्मकता एक मिनट, सृजना, सृजनात्मकता मुख्य रूप से किससे संबंधित है? अपसारी चिंतन से। चिंतन अनिवार्य रूप से क्या है? ये संज्ञानात्मक गतिविधि है। किसी बालक में चिंतन की योग्यता उसके सफल जीवन का मूल आधार है, किसने कहा था? क्रो और क्रो में। चिंतन की दृष्टि से किसी बच्चे में सर्वश्रेष्ठ चिंतन होता है, उसे क्या कहते हैं? तार्किक चिंतन। पियाजे के अनुसार किसी बालक में तार्किकता का अभाव किस आयु तक होता है? सात वर्ष तक। किसी बच्चे के चिंतन में आयु के बढ़ने के साथ साथ उसकी प्रधानता बढ़ती है, किसकी? तर्क की प्रधानता बढ़ जाती है। नेक्स्ट है कि जन्म के बाद किसी बालक में चिंतन का विकास कब प्रारंभ होता है? दो वर्ष की आयु के बाद प्रारंभ हो जाता है। किसी छात्र का बौद्धिक विकास, शारीरिक विकास तथा संवेदनात्मक विकास उसकी विकास की प्रक्रिया का कौन सा कारक है? आंतरिक कारक है। और आज की सेशन का आखिरी क्वेश्चन, माता पिता से संतानों को प्राप्त होने वाले गुणों को क्या कहते हैं? वंशानुक्रम कहते हैं। 320 क्वेश्चन हमने कवर कर दिए हैं। telegram group आप ज्वाइन करिए, टेट CTET की प्रिपरेशन वहां पर होगी। At the rate C TET aspirant search करिएगा और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो एट द रेट पीडीएफ और आपको नीचे इस तरीके से सिंबल लगाना है और ये पढ़ो लिख देना है, जहां से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। और वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, अचानक से वीडियो पे आके क्लिक किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। telegram group यहाँ पर दे रखा है, at the rate C TET aspirant आप सर्च करेंगे तो आपको सीधा आप उस ग्रुप में पहुंच जाएंगे। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप इस तरीके से पीडीएफ पढ़ो लिखेंगे तो आप पीडीएफ वाले चैनल पे पहुंच जाएंगे। ठीक है, कोई भी दिक्कत अगर आपको होती है तो नीचे कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। Thank you so much for watching this video.